मान लीजिए कि आप कहीं पे वेकेशन के लिए जा रहे हैं, वहाँ पे आपको अब होटल का बुकिंग करना है। होटल के बुकिंग के टाइम पे आप वहाँ पे अलग अलग जो वेबसाइट्स होती है ट्रैवल की, वहाँ पे जाके आप उनका रिव्यू का रेटिंग देखते हैं, कस्टमर रेटिंग देखते हैं क्या है, one star, two star, three, four, five star. उसके बाद आप देखते हैं कि उस होटल के स्टार्स कितने हैं। एक होटल्स का ग्रेडिंग होता है ना, वन से लेके फाइव स्टार तक कौन सा होटल है। अब उसके बाद आप डिसीजन लेते हैं कि क्या सच में उस होटल में जाना चाहिए कि नहीं। यानी इन शॉर्ट हम उस होटल के स्टार रेटिंग को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं और उसी के ऊपर डिसीजंस लेते हैं, हाँ या ना। ऐसा ही एक ये जो रेटिंग होता है स्टार रेटिंग, ये म्यूचुअल फंड में भी है। अब म्यूचुअल फंड में ये स्टार रेटिंग के ऊपर आपने कितना डिपेंड रहना चाहिए, आपने क्या आपके डिसीजंस सिर्फ उसी के बलबूते पर लेने चाहिए या नहीं, ये स्टार रेटिंग कैसे डिसाइड किया जाता है, ये स्टार रेटिंग एक्चुअली क्यों आया, क्या होता है इस स्टार रेटिंग में, इससे आपने क्या समझना चाहिए, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में आज हम आपके अपने INVESTMENT FUNDA चैनल पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आज आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारा ये चैनल आप SUBSCRIBE कीजिए, उसके बाद वो जो बेल का आइकन है उस पर क्लिक करके आप ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर दीजिएगा। तो फिर चलिए आप देखते हैं ये स्टार रेटिंग है क्या चीज़। सबसे पहले तो आप देखते हैं कि ये स्टार रेटिंग आपको क्या दर्शाता है, ये स्टार रेटिंग है क्या। जनरली म्यूचुअल फंड की अब भारत में तो 40 से ज़्यादा कंपनीज है और हर एक कंपनी के पास बहुत सारे फंड्स है, इक्विटी, डेट वगैरह बहुत सारे। इसके बारे में हमने ये टाइप्स के बारे में एक अलग से वीडियो हमने ऑलरेडी बनाया है, उसको आप रिफर कर सकते हैं कि ये टाइप्स क्या है जानने के लिए इस वीडियो को देखने के बाद। लेकिन जब आपको कहीं पे इन्वेस्टमेंट करनी है तो ये स्टार रेटिंग आपको बताता है कि एक पर्टिकुलर स्कीम के ग्रुप में, फंड्स के ग्रुप में आपको ये रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स क्या है उस पर्टिकुलर फंड के, यानी वहाँ पर आपको पता चलता है थोड़ा सा कंसिडर करके कि रिटर्न्स कितने दिए हैं, रिस्क कितनी है इस फंड में, और ऐसे बहुत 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 सारे फैक्टर्स मिलके स्टार रेटिंग तैयार होती है। जनरली ये जो स्टार रेटिंग होता है ये कई सारे क्राइटेरियाज में दिया जाता है, यानी एक दिन के रिटर्न्स या फिर वहाँ पे दिखाए जाते हैं एक हफ्ते के रिटर्न्स, पंद्रह दिन के रिटर्न्स, एक महीना, छः महीने, एक साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल, इतने सारे कैटेगरीज में ये फंड्स को डिवाइड किया जाता है और हर एक के लिए अलग अलग वो स्टार रेटिंग वो उस फंड को देते हैं, उस स्कीम को वो स्टार रेटिंग देते हैं और इतने सारे कैटेगरीज में उस स्कीम के रिटर्न्स आपको दिखाई देते हैं। अब ये स्टार रेटिंग जब डिसाइड किया जाता है तो असल में देखा जाए तो इसके अंदर बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, जिसमें से एक इंग्रेडिएंट है रिटर्न्स कितने दिए हैं उस फंड ने पास्ट में। एक चीज़ म्यूचुअल फंड में हमेशा याद रखिएगा, मेरे भी हर वीडियो में म्यूचुअल फंड के नीचे ये प्रिंट होकर भी आता है, मेरे वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में भी ये लिखा हुआ है कि mutual funds are subject to market risk. आपको जब भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो इन स्कीम्स के डॉक्यूमेंट्स को गौर से पढ़िएगा। यानी जो पास्ट परफॉर्मेंस होता है, ज़रूरी नहीं है कि वो पास्ट परफॉर्मेंस फ्यूचर में भी वैसे ही आपको या उसे अच्छा ही मिलेगा, इसकी गारंटी नहीं होती है। म्यूचुअल फंड में फ्लक्चुएशंस होते हैं क्योंकि शेयर मार्केट से रिलेटेड है। अब यहाँ पे अगर वो स्टार रेटिंग में बहुत सारे जो फैक्टर्स है जो ये स्टार रेटिंग डिसाइड करते हैं, उसमें से एक फैक्टर रिटर्न्स का है। तो मेरा सवाल ये है कि सिर्फ स्टार रेटिंग देख के क्या आपने इन्वेस्टमेंट करनी है या नहीं, या वो फंड अच्छा ही है या नहीं, कैसे डिसाइड करते हैं? तो क्या ये फाइव स्टार वाले फंड्स ये सेफ है? सबसे पहले तो यहाँ पे एक चीज़ आप समझ लीजिए, स्टार रेटिंग के सिस्टम के खिलाफ मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन उसका जो प्रोपागेंडा किया जा रहा है, उसको जो इंप्रेशन दिया जा रहा है कि बस स्टार रेटिंग ही सब कुछ है, वही देख के आपने इन्वेस्टमेंट करनी है, ये जो लोगों के दिमाग में बैठा हुआ है, ये जो लोगों ने समझ लिया है अपने आप, या फिर कई बार जो सेल करते हैं म्यूचुअल फंड्स, जो कंपनीज कई बार ये लोगों को बोलती है, या फिर मैनेजर्स या फिर एम्फी सर्टिफाइड डिस्ट्रीब्यूटर्स भी बोलते हैं, या फिर एडवर्टाइजमेंट्स बोलते हैं कि हमारे फंड को ये ये स्टार रेटिंग है, और ये दर्शाने की कोशिश की जाती है कि यही स्टार रेटिंग डिसाइड करेगा कि आपने इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं। ये गलत है। स्टार रेटिंग गलत नहीं है। स्टार रेटिंग एजेंसीज ये बहुत ज़्यादा मेहनत करती है स्टार रेटिंग डिसाइड करने में, और ये स्टार रेटिंग एजेंसीज खुद बोल रही है कि स्टार रेटिंग आपका जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है उसकी शुरुआत करने के लिए आपको सपोर्टिव एक क्राइटेरिया दे रहे हैं। इसके लिए आप कंप्लीटली इसके ऊपर डिपेंड मत रहिए, इसको एक फैक्टर करके आप इसको कंसिडर कीजिए। खुद ये स्टार रेटिंग कंपनी जो है, मैं उनके नाम नहीं ले सकता यहाँ पे, आ, लेकिन वो कंपनीज भी यही बोलती है। तो क्यों ये स्टार रेटिंग को इतना इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है? गलत इंपॉर्टेंस है, जो सही में इंपॉर्टेंस है आप स्टडी कीजिए, आपको पता चल जाएगा स्टार रेटिंग क्या है। गलत तरीके से समझा जा रहा है। क्या फिर फाइव स्टार रेटिंग जो है वो अच्छा होता है हमेशा? क्या ऐसा होता है कि फाइव स्टार रेटिंग आज एक फंड को है वो वापस कभी नीचे वो स्टार रेटिंग आएगा ही नहीं?
फाइव स्टार रेटिंग आज एक फंड को है तो वो फंड बहुत बढ़िया है, और आ, अगर कल को जाके उस स्टार रेटिंग के फाइव स्टार रेटिंग के फोर स्टार हो गए, टू स्टार हो गए, वो बुरा हो गया, तो क्या आप इमीडिएटली वहां से पैसे निकाल लेंगे? Mutual fund में ये ट्रेडिंग जैसा फंडा अवेलेबल नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करता, वो शेयर मार्केट में होता है। स्टार रेटिंग तो एक फाउंडेशन जैसा काम करता है जो आपकी सोचने की प्रोसेस को शुरू करता है उस Mutual Fund के बारे में या फिर उस Mutual Fund की उस पर्टिकुलर स्कीम के बारे में। ये फाउंडेशन है, ये डिसीजन मेकिंग फैक्टर नहीं हो सकता। अब स्टार रेटिंग जो है उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। ये जो स्टार रेटिंग होता है ये जनरली कभी भी ऊपर जा सकता है, कभी भी नीचे आ सकता है। किसी का आज अगर टू स्टार रेटिंग है तो वो फाइव स्टार रेटिंग मिलाने के भी वो काबिल होता है हमेशा। स्टार रेटिंग अगर आज किसी का पाँच है तो वो वन स्टार रेटिंग भी हो सकता है, डिमोट हो सकता है, प्रमोट हो सकता है। ये एक इकोनॉमिक साइकिल है, साइकिल के जैसा है जहाँ पे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है हर एक स्कीम के साथ। अब शेयर मार्केट में हर एक सेक्टर की कंपनीज अलग अलग तरीके से परफॉर्म करती है, तो हर एक शेयर मार्केट की कंपनी अलग अलग तरीके से रिटर्न्स देती है। तो नेचुरली अगर किसी Mutual Fund की स्कीम के पैसे किसी शेयर मार्केट में एक पर्टिकुलर सेक्टर में है और उस सेक्टर में आज बहुत अच्छा चल रहा है तो फाइव स्टार रेटिंग हो सकता है। अगर रिटर्न्स की ही सिर्फ बात करें तो हाँ, अगर उस सेक्टर में कुछ गड़बड़ हो जाए, वो सेक्टर का डाउनफॉल शुरू हो जाए, इसका स्टार रेटिंग में डाउनफॉल हो जाएगा शुरू। लेकिन ये स्टार रेटिंग में सिर्फ ये एक ही क्राइटेरिया नहीं है। इस स्टार रेटिंग के लिए बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो ये स्टार रेटिंग डिसाइड करते हैं। अब एक बात करते हैं Mutual Fund के उस फंड मैनेजर की। इंसान है, उनसे भी कभी गलतियां हो सकती है। हमेशा वो जो डिसीजन लेंगे और वो फंड ऊपर ही जाएगा नहीं हो सकता ना। शेयर मार्केट नीचे आएगा तो सारे के सारे फंड्स नीचे आने वाले हैं, भले वो फाइव स्टार फंड हो, भले वो वन स्टार फंड हो, भले वो no star zero star fund हो। शेयर मार्केट नीचे आया वो भी नीचे आने वाला है। शेयर मार्केट ऊपर गया तो उनका भी जो परफॉर्मेंस है सारे फंड्स का ऊपर जाने वाला है। इतना इंपॉर्टेंस देने की ज़रूरत नहीं है स्टार को, सिर्फ आपके इन्वेस्टमेंट के डिसीजन लेने के लिए। बार बार हमें लोग ऐसे मिल रहे हैं कि जो सिर्फ स्टार रेटिंग देख के ही इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं Mutual Funds में। स्टार रेटिंग के लिए बहुत सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उसमें से एक फैक्टर है रिटर्न्स, तो वो आपका डिसाइडिंग फैक्टर नहीं हो सकता। अब ये फिर भी इतना बताने के बाद भी कई लोगों को वो विश्वास नहीं हो रहा है। वो विश्वास होने के लिए अब मैं आपको एक ऐसा डेटा दिखा रहा हूँ जो ऐसे ही एक बड़ी वेबसाइट से मैंने डाउनलोड करके एक्सेल में लेके वो उसका सारा एनालिसिस करके आपके सामने रख रहा हूँ। यहाँ पर मुझे आप माफ़ कीजिएगा, मैं उस वेबसाइट का नाम नहीं ले सकता हूँ। इनफैक्ट मैं उस वेबसाइट के स्क्रीनशॉट भी यूज़ नहीं कर सकता हूँ क्योंकि वहाँ पे कॉपीराइट का इशू आ सकता है। लेकिन आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं, ये जो डेटा है ये वहाँ से लिया है और ये जो है ये रियल डेटा है। यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें मैं बताऊँगा, पहले तो डेटा देख लेते हैं, बाद में उन चीज़ों के बारे में बात करते हैं।
ये एक टेबल आपका ये पूरा जो डाउट या क्वेरीज जो है कि स्टार रेटिंग फंड ही सबसे बढ़िया होते हैं, अच्छे स्टार वाले, वो पूरा टूट जाएगा। देखते हैं थोड़ा सा ये टेबल क्या कहता है। एक कॉलम में हम लोग देखेंगे नंबर ऑफ ईयर्स का टेन्योर, यानी एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल और दस साल। और दूसरे कॉलम्स में हम लोग देखेंगे कि स्टार रेटिंग ये top 25 equity mutual funds में वन स्टार में कितने फंड्स आए हैं, टू स्टार में टॉप 25 में से कितने फंड्स है, थ्री स्टार में कितने, चार स्टार में कितने और फाइव स्टार में टॉप 25 में से कितने फंड्स है। लास्ट कॉलम में हम लोग देखेंगे कि ऐसे फंड्स जिसको कोई भी स्टार अभी तक दिया गया नहीं है। एक साल के रिटर्न्स की अगर हम बात करें तो फाइव फंड्स को फाइव स्टार मिले हैं आउट ऑफ 25 फंड्स और चार स्टार एक ही फंड को मिले हैं, थ्री स्टार्स तीन फंड्स को मिले हैं, एक भी फंड को दो स्टार नहीं मिले टॉप 25 फंड्स में से और दो फंड्स को एक स्टार मिला है, लेकिन चौदह फंड्स को एक भी स्टार नहीं मिला है। क्या साबित करता है ये? दो साल के रिटर्न्स की अगर बात करें तो एक ही फंड को 25 फंड्स में से फाइव स्टार मिला है, चार स्टार्स दो फंड्स को मिले हैं, तीन स्टार्स सात फंड्स को मिले हैं, चार फंड्स को टू स्टार्स मिले हैं, एक ही फंड को वन स्टार मिला है, लेकिन फंड्स को एक भी स्टार नहीं मिला है। क्या साबित करता है ये, थोड़ा सा सोचिए। तीन साल के रिटर्न्स की अगर हम बात करें तो 25 टॉप इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में से एक भी फंड को फाइव स्टार नहीं मिला है, दो ही फंड्स को फोर स्टार्स, सात फंड्स को तीन स्टार्स, पांच फंड्स को दो स्टार्स, दो फंड्स को एक स्टार और नौ फंड्स को एक भी स्टार नहीं मिला है। सोचिए सोचिए ये सब क्या दर्शा रहा है। अगर पांच साल के रिटर्न्स की हम बात करें तो टॉप 25 इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में से सिर्फ एक फंड को फाइव स्टार मिले हैं, पांच फंड्स को चार स्टार मिले हैं, नौ फंड्स को तीन स्टार मिले हैं, एक ही फंड को दो स्टार मिले हैं, चार फंड्स को एक स्टार मिला है और पांच फंड्स को एक भी स्टार नहीं मिला है। और अगर 10 साल की इक्विटी म्यूचुअल फंड्स की बात करें तो टॉप 25 फंड्स में से एक भी फंड को फाइव स्टार नहीं मिले हैं, दो फंड्स को चार स्टार, तेरह फंड्स को तीन स्टार, दो स्टार मिले हैं चार फंड्स को, दो फंड्स को मिले हैं एक स्टार और चार फंड्स को एक भी स्टार नहीं मिला है।
तो दोस्तों, यहाँ पर आप बहुत ही ज़्यादा क्लियरली देख सकते हैं कि स्टार रेटिंग ये कुछ नहीं होता। स्टार रेटिंग ये आपकी थॉट प्रोसेस शुरू करने का एक ज़रिया है। टॉप 25 फंड्स में से रिटर्न्स के मामले में अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं कितने फंड्स को 5 स्टार मिला है, कितने फंड्स को 1 स्टार भी नहीं। आपके सामने ये दूध का दूध पानी का पानी हो गया है। ये डेटा है 20 अप्रैल 2021 का, यानी अभी-अभी रिसेंट ताज़ा-ताज़ा आपके सामने है। अब यहाँ पर आप ही सोचिए कि आपने जब भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो उस टाइम आप सबसे पहले जो देखते हैं ना कि रिटर्न्स के लिए कौन से फंड को कितने स्टार है, इसको कितना कंसीडर करना चाहिए, इसको कितना इंपॉर्टेंस देना चाहिए। अब आप ही सोचिए, मुझे नहीं लगता कि इतना इसको इंपॉर्टेंस देना चाहिए स्टार रेटिंग को। स्टार रेटिंग होता है, अच्छी बात है, और वो आपके स्टडी का एक पार्ट होता है छोटा सा, लेकिन वो डिसीजन मेकिंग पॉइंट प्लीज मत रखिए।
देखा आपने क्या है ये, कहाँ पर है हम लोग। अब मुझे उम्मीद है कि आज के बाद आप कंप्लीटली डिपेंडेंट नहीं रहेंगे स्टार रेटिंग पर ही आपके इन्वेस्टमेंट डिसीजंस के लिए, क्योंकि स्टार रेटिंग ये एक इनिशियल फाउंडेशन है आपको डिसीजन मेकिंग प्रोसेस शुरू करने के लिए। डिसीजन इसके ऊपर नहीं हो सकता। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपको बहुत आंखें खोलने वाला है या बहुत इंफॉर्मेटिव लगा है, इंपॉर्टेंट लगा है, तो प्लीज़ ये वीडियो आप अपने आप्तजनों के साथ, आपके जो प्रियजन हैं, आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीग्स हैं, उनको प्लीज़ ये शेयर कीजिएगा वीडियो। और ये चैनल आप सब्सक्राइब कीजिए अगर आज पहली बार आप इस चैनल पर आए हैं। And thank you so much ये वीडियो आपने एंड तक देखने के लिए। अब मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में एक अलग टॉपिक के साथ, एक अलग फंडा के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनी फैमिली का, हेल्थ का और वेल्थ का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.